Hello guys, welcome to university update. यहाँ मिलेगी आपको डीयू के हर कोने कोने की अपडेट। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सके। गाइज जैसा कि आप थंबनेल में देख सकते हैं, DU LLB scam 2022, क्या इसका सच है, ऑन ग्राउंड क्या सिचुएशन है, क्यों स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट पे आ गए हैं, एंड मैं आपको इस चीज़ के बारे में पूरा एक आसान भाषा में लेमैन टर्म्स में आपको समझाऊंगा कि एक्चुअल में प्रॉब्लम कहाँ आई है जिसकी वजह से इतना सीन क्रिएट हुआ है। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ मैं आपसे बोलना चाहूँगा, भाई वीडियो पे गलत कमेंट मत किया करो, दिल से बुरा लगता है गाइस, दिल से बुरा लगता है। तो जोक्स असाइड गाइस, सबसे पहले हम फैक्ट वाइज एनालिसिस करेंगे इसका, ताकि हमें समझ में आए कि एक्चुअल में हुआ क्या है। तो गाइस फैक्ट वन, ये है फैक्ट वन, हाईएस्ट मार्क्स। तो गाइस आप देख सकते हैं कि मैं इसमें क्या बताऊंगा आपको, three years back of the three years DU LLB की जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट आई थी 2022, 21, 2020 की, तो गाइस उसकी हाईएस्ट मार्क्स की लिस्ट में एनालिसिस करेंगे। तो देखिए गाइस यहाँ पे आप देखिए 2022 के हाईएस्ट मार्क्स मैंने जो राउंड मतलब स्क्वायर में बना रखा है, आप देखिए उसमें गए थे हाईएस्ट मार्क्स गए थे 375 2022 के, एंड 21 के कितने गए थे गाइस 351। तो you can see the difference. And अब हम देखते हैं 2020 की हाईएस्ट मार्क्स की लिस्ट 356। तो गाइस ये है 356 2020 की। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना डिफरेंस है, there is a lot of difference between them. 2022 की जो मार्क्स हैं three fifty seven, three seventy five and 2020 के जो हाईएस्ट मार्क्स हैं 356। तो ये तो गाइस था फैक्ट नंबर वन। अब हम चलते हैं फैक्ट नंबर टू पे। तो गाइस फैक्ट नंबर टू में हमें ये बताना है, एक वीडियो के थ्रू मैं आपको बताऊंगा ये चीज़, how many students scored above 300 marks. Three years के लास्ट के थ्री इयर्स की लिस्ट हम निकालेंगे, फर्स्ट मेरिट लिस्ट, एंड उसमें हम देखेंगे कि कितने स्टूडेंट्स ने स्कोर किया अबव 300 मार्क्स। तो गाइस कुछ ऐसी वीडियो होगी, देखिए इसमें 2022, 2020 की लिस्ट है। सबसे पहले मैं आपको ये वाली लिस्ट देख के बताता हूँ। ये वाली ऑफिशियल लिस्ट है गाइस, ये, ये कोई मेरे, मेरे मैंने नहीं बनाई है ये लिस्ट, तो ये लिस्ट है। आप देखिए इसमें मैं स्क्रॉल करूँगा नीचे एंड काउंट करेंगे कितने स्टूडेंट्स ने 300 मार्क्स स्कोर किया है उसके अबव, 300 एंड 300 मार्क्स के अबव। देखिए नीचे स्क्रॉल करना स्टार्ट कर दिया मैंने, एंड अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे काउंटिंग मार्क्स की, तो जो 303, 301 एंड 300 यहाँ पे लास्ट फिनिश हो रहा है 28 नंबर पे, जो सीक्वेंस है 28 पे, मतलब 28 स्टूडेंट ने 2020 में 300 मार्क्स तक स्कोर किया था। तो ये गाइस 2020 की एनालिसिस है। अब 2021 की इस लिस्ट पे चलते हैं, फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो आई थी उस पे। तो अब इसको भी नीचे स्क्रॉल करके देखते हैं कितने स्टूडेंट्स ने 300 मार्क्स स्कोर किया था 2021 में गाइस। तो देखिए आप स्क्रॉल करना मैंने स्टार्ट कर दिया है। आप देखिए फाइनल एंट्रेंस मार्क्स की यहाँ वाले कॉलम में आप देखते जाइएगा, जो कि एरो में दिखा रहा हूँ मैं आपको। तो यहाँ से हमने स्क्रॉल किया 319, 314, 303 एंड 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 कहाँ पे एंड हो रहा है ये? ये गाइस एंड हो रहा है यहाँ पे। 33 स्टूडेंट्स ने 300 मार्क्स स्कोर किया 2021 में। ठीक है गाइस, ये आप देख सकते हैं ऑफिशियल लिस्ट में है ये। तो ये गाइस 2021 का सिनेरियो है। अब हम जो इस ईयर का जो लिस्ट आई है वो लिस्ट को देखेंगे, जो अब फाइनल जिस पे हमारा सारा सीन क्रिएट हुआ है। 2020-22 की लिस्ट ऑफिशियल लिस्ट है, फर्स्ट मेरिट लिस्ट, आप देख लीजिए सारी डिटेल्स। तो अब यहाँ से मैं स्क्रॉलिंग चालू करता हूँ ताकि आपको पता चले कि कितने स्टूडेंट्स ने मार्क्स स्कोर किया है 300 अबव एंड 300। तो गाइस हम स्क्रॉल करना स्टार्ट कर देते हैं, आप देखते रहिए, ध्यान से देखिएगा गाइस। यहाँ से मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, कितनी जल्दी स्क्रॉल कर रहा हूँ एंड 300 मार्क्स ख़त्म नहीं हो रहे। तो गाइस ये देख लीजिए, और नीचे स्क्रॉल करते हैं, 315, 311, 308, 305, 304, 302, 301 and that is 300. The final 300 is here. तो गाइस कितने स्टूडेंट्स ने स्कोर किया है आपके सामने, 261 स्टूडेंट ने स्कोर किया है 300 marks. See the difference guys, a huge difference between 2020, 2021 and 2022 list. 261 student ने 300 मार्क्स स्कोर किया है and that is a very huge difference that you can see on the screen. So guys हम चलते हैं अब फैक्ट नंबर 3 पे। फैक्ट नंबर 3 हमारा क्या कहता है कि हम लोग कट ऑफ को एनालिसिस करेंगे, जो कि मेरिट फर्स्ट जो लिस्ट थी ना उसकी अलग अलग कैटेगरी कैटेगरी है, जो अनरिजर्व है, ओबीसी है, एससी है, एसटी है, ईडब्ल्यूएस है। तो गाइज इसको हम एनालिसिस करेंगे। मैंने ईयर वाइज इसका एक टेबल बनाया है गाइज, कोई भी गलती हो गई हो तो प्लीज़ उसके लिए सॉरी, लेकिन मैंने जितना मेरे से हो सका मैंने एनालिसिस करके उसमें अपडेट किया नंबर, एंड डबल चेक नहीं किया मैंने, मैंने जस्ट थोड़ा क्रिएट कर दिया। तो ये ऐसी कुछ पिक्चर है, देखिए गाइज इसमें आप देख सकते हैं कैटेगरी एक तरफ लिखी है एंड ईयर लिखा हुआ है ऊपर, और ये फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो आई है DU LLB की, वो वाले मार्क्स हैं ये गाइस, ठीक है। तो अब देखिए आप 2021 के लोएस्ट मार्क्स, कट ऑफ है गाइस ये लोएस्ट मार्क्स जो फर्स्ट लिस्ट में थे 257, ओबीसी में 221, एससी में 185, एसटी में 112, ईडब्ल्यूएस में 236 एंड 2021 की लिस्ट देखिए अब, उसमें जो लिस्ट में नंबर आए थे 234, ओबीसी में 189। See the difference between OBC and 2022 and 2021, and S S C में देखिए 163, एसटी में देखिए 105 एंड ईडब्ल्यूएस में 200। एंड 2020 में गाइस देख लीजिए आप अनरिजर्व कैटेगरी में 228, ओबीसी में 183, एस एससी में 164, एसटी में 136, ईडब्ल्यूएस में 210। तो गाइज़ आपको अब क्लियर हो गया होगा ये सारी चीज़ें देख के कि एक्चुअल में ऑन ग्राउंड सिनेरियो चल क्या रहा है एंड ये सब हो क्यों रहा है। कुछ तो आपको विज़न क्लियर होगा, क्लियर हुआ होगा जो बच्चों को अभी तक पता नहीं था कि एक्चुअल में हो क्या रहा है, ये स्टूडेंट्स क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं एंड क्या सीन है, क्या लिस्ट के बारे में है। तो गाइज़ ये तो पूरा डिटेल था। अब मैं आपको एक चीज़, एक अपडेट देना चाहता हूँ छोटी सी, जो कि मैंने अपने सोर्सेज से या दो तीन कॉल लगाए सेंटर पे, सोर्स नहीं कहूँगा गाइज़ उसको, कॉल लगाए सेंटर पे एंड बहुत बार कॉल लगाए एंड मुझे एक इन्फॉर्मेशन मिली है जो सेकंड मेरिट लिस्ट है उसकी डेट अराउंड 25 तक कभी भी आ सकती है, वो आज से लेकर 25 तक या उसके बाद भी आ सकती है, लेकिन गाइस उन्होंने कोई कंफर्मेशन नहीं दी, बस उन्होंने बोल दिया कि 25 तक आएगी गाइस सेकंड मेरिट लिस्ट। तो गाइस यही अपडेट थी जो मैं इस वीडियो में आपको देना चाहूँगा। होप करता हूँ आपको समझ में आया होगा कि मैं कहना क्या चाहता हूँ इस वीडियो के थ्रू आपसे। मैं आपके व्यू कमेंट सेक्शन में ज़रूर देखना चाहूँगा एंड आपका इस पर क्या रिएक्शन है ज़रूर आप कमेंट सेक्शन ओपन रहेगा गाइस, मैं ज़रूर आपके कमेंट्स का रिप्लाई भी करूँगा एंड देखना चाहता हूँ कि आपको क्या लगता है कि कितनी सच्चाई है और कितनी सच्चाई नहीं है।
तो गाइज़ ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। इसमें अराउंड ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड मेंबर्स हैं, जो कि ड्यू का अनऑफिशियल ग्रुप है ये, जो मैंने क्रिएट किया था ताकि स्टूडेंट्स की हेल्प कर पाऊँ टेलीग्राम पे। अगर लिंक पे क्लिक करने के बाद टेलीग्राम लोड नहीं होता तो एक काम करिए, टेलीग्राम के सर्च बार में जाइए, वहाँ लिखिए Delhi university R E G N S O L हमारे ग्रुप का नाम, एंड आपको हमारा ग्रुप मिल जाएगा। अदर कोई क्वेरी होगी तो गाइज़ प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा मेरे से। एंड जो यहाँ तक गाइज़ वीडियो देख रहे हो, एक लाइक तो बनता है, एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि हर नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सके गाइज़। Thank you.